जी हाँ दोस्तों, नमस्कार। मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। जी हाँ दोस्तों, आज बात करना चाहूँगा चीन का सबसे बड़ा नदी जिसे हम लोग पीली नदी के नाम से जानते हैं, वही होकऊ प्रांत का यह सबसे बड़ा नदी माना जाता है। जी हाँ दोस्तों, विश्व की दृष्टि से देखा जाए तो यह सातवें नंबर का सबसे बड़ी लंबी नदी मानी जाती है। वही दोस्तों आपको बताना चाहूँगा इस नदी की लंबाई चार हज़ार आठ सौ पैंतालीस किलोमीटर की सबसे लंबी नदी मानी जाती है। चीन की दृष्टि से देखा जाए तो यह दूसरे नंबर का नदी में गिनती की जाती है। पीली नदी जो सबसे बड़ी नदी मानी जाती है और आप जब भी जाओगे पीली नदी देखोगे तो पीली पीली दिखाई देती है और ये इसमें सबसे ज़्यादा माड़ और काप रूप में दिखाई देती है। दोस्तों यह पीली नदी जो उपजाऊ के लिए सबसे श्रेष्ठ नदी भी मानी जाती है। आसपास के किसानों क्षेत्र में सबसे ज़्यादा यहाँ उपज और पैदावार किया जाता है। वही दोस्तों आपको बताना चाहूँगा पश्चिम चीन में किंघाई प्रांत में यह बहने वाली सबसे बड़ी नदी मानी जाती है। यह नदी नौ प्रांतों से गुजरकर सबसे लंबी नदी कही जाती है। वही आपको बता दूं पश्चिमी चीन की किंघाई बायन पहाड़ों से यह निकलकर सबसे बड़ी नदी में गिनती की जाती है। कुछ लोग बताते हैं कि ये नौ प्रांतों की श्रेष्ठ नदी भी कही जाती है। वही दोस्तों यह बहुत बड़ी डेल्टा बनाती है और आसपास में बहुत बड़ी बड़ी बांध इस नदी में बनी हुई हैं। दोस्तों आपको बता दूं बेसिन नदी जो उन्नीस सौ किलोमीटर के दक्षिण पूर्व में हमेशा बहती रहती है, जो सीमा चीन की तैयार कर देती है। वही आपको बता दूं बेसिन नदी की लंबाई चौहत्तर हज़ार चौबीस सौ तिरालीस की सबसे बड़ी वर्ग किलोमीटर का क्षेत्र में फैला हुआ है। आपको बताना चाहूँगा दोस्तों पीली नदी चीन सभ्यता की नदी मानी जाती है क्योंकि उद्गम की श्रेष्ठता इसी को दी गई है। वही आपको बता दूं तिब्बत की पहाड़ियों की मुख्य रूप से इस नदी की उद्गम मानी जाती है और कुछ लोग मानते हैं कि यहीं से गुजरकर सबसे श्रेष्ठ नदी में गिनती की जाती है। वही दोस्तों आपको बताना चाहूँगा यह चीनी और पीली नदी को उग्रवादी मिश्र नदी के नाम से भी जानते हैं क्योंकि पंद्रह सौ से ज़्यादा अधिक बार यहाँ उग्र आतंकवादी लोग आ चुके हैं, क्योंकि मुख्य नदी श्रेष्ठ पीली नदी को मानी जाती है। दोस्तों कुछ लोग इसे मदर रिवर के नाम से जानते हैं क्योंकि यह जीवनदायिनी नदी भी मानी जाती है, क्योंकि यह सबसे श्रेष्ठ गंगा रूप में मानी जाने वाली यह सबसे बड़ी नदी मानी जाती है। इसे पूजनीय रूप में आसपास के लोग बहुत ही ज़्यादा करते रहते हैं। वही दोस्तों आपको बता दूं जिया राजवंश के समय इस नदी का उद्गम माना जाता है। सोलह सौ से इक्कीस सौ की यह उसी में सबसे बड़ी नदी मानी जाती है। जी हाँ दोस्तों, महान दार्शनिक कन्फ्यूशन की जन्म स्वयं पीली नदी को ही माना जाता है। आसपास में बहुत सारे दार्शनिक स्थल है, घूमने की पर्यटक हैं। यहाँ श्रेष्ठ देश विदेशों से लोग हमेशा आते रहते हैं। पीली नदी जो बहुत बड़ी नदी मानी जाती है, जरूर आप देखिए, घूमिए। दोस्तों इतना ही बताना चाहूँगा। तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि जो मेरे वीडियो आता है वो आप लोग देख सकें। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करना नहीं भूलें। धन्यवाद।